दोस्तों, आज का वर्ड है Redundancy. इसका हिंदी मतलब होता है अतिरेक। इसका English मीनिंग है नो लॉन्गर नीडेड और useful. इसे आप सेंटेंस में कैसे प्रयोग कर सकते चलिए जानते हैं। Redundancy notices have been sent to 200 workers, यानी 200 कर्मियों को अतिरिक्त नोटिस भेजा गया है। इसी के साथ मिलते हैं एक नए वीडियो में। ऐसे ही चैनल के साथ जुड़े रहिए, हर दिन नए नए वर्ड सीखते रहिए। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।